हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं कि JEE Advanced की प्रिपरेशन में मॉक टेस्ट की क्या इंपॉर्टेंस है, है ना, और मॉक टेस्ट कैसे देने हैं, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि मॉक टेस्ट को कैसे दिया जाए, पेपर अटैम्प्ट स्ट्रेटजी को कैसे रखा जाए। We are going to discuss all those things in this short video of 5 minute, ठीक है। 5 मिनट का वीडियो रहेगा, लास्ट तक देखेगा। सबसे पहले ये बताइए आपका करंट मॉक टेस्ट में स्कोर कितना चल रहा है, जरा मेरे को कमेंट करके बताइए how much you are scoring in the currently JEE Advanced mock test जो आप दे रहे हैं, है ना। मैं आपको बताता हूँ कि मॉक टेस्ट कितने देने हैं, कैसे देने हैं, सही तरीका क्या है, एनालिसिस कैसे करना है, पेपर अटेम्प्ट स्ट्रेटजी कैसे रहेगी। 5 मिनट में quickly we are going to discuss that, ठीक है। ज़्यादा समय आपका नहीं लेने वाले। तो JEE Advanced के मॉक टेस्ट, एक तो आपको हर संडे एक मॉक टेस्ट देना है, हर संडे, ठीक है, या फिर वीक में एक दिन, ये मिनिमम है, आपको मॉक टेस्ट देना ही देना। आप 2 दे सकते हैं हफ्ते में देना चाहे, लेकिन एक मिनिमम है, एक नहीं छोड़ेगा। यानी कि आपके एडवांस तक आपके 6-7 मॉक टेस्ट जरूर हो जाने चाहिए, ठीक है। JEE Advanced के पेपर तक आपके कितने 6-7 मॉक टेस्ट जरूर होने चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा 10-12 मॉक टेस्ट भी आप कर सकते हैं, दैट इज़ ओके। 12, 13, 14 इतने मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन। देखो अगर तो आपकी प्रिपरेशन हो रखी है, आपको प्रैक्टिस ही करनी है, so it's better that you give 2 और 3 mock test in a week, तो आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और सिटिंग भी बन जाएगी। बट अगर आपको अभी पढ़ना है, अभी आप थ्योरी पढ़ रहे हैं, आप प्रॉब्लम सॉल्विंग कर रहे हैं, आप रिविजन कर रहे हैं, उसके लिए आपको टाइम चाहिए, तो फिर आप मॉक टेस्ट में इतना टाइम दे देंगे तो उधर टाइम कम हो जाएगा। That's the only reason why I am differing the numbers for अलग अलग एस्पिरेंट के लिए मैं अलग अलग नंबर क्यों बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको क्या ध्यान करना है, वो जो मॉक टेस्ट आप लेट से संडे को दे रहे हैं, एक तो आपको वो JEE Advanced के टाइम के दौरान देना है, ठीक है। JEE Advanced का एक पर्टिकुलर टाइम है ना, 2 स्लॉट्स है, बीच में ब्रेक है, आपको बिल्कुल वैसे का वैसे मॉक टेस्ट देना है, ना 1 मिनट आगे ना 1 मिनट पीछे। कुछ भी चीज़ हो उसको हटा दो अपने टाइम टेबल से, या तो मॉक टेस्ट को किसी और दिन शिफ्ट कर दो, या तो उस चीज़ को उस दिन से हटा दो। मतलब कि उस ड्यूरेशन में ही आपको मॉक टेस्ट देने की प्रैक्टिस करनी है जिस ड्यूरेशन में आपका एक्चुअल मॉक टेस्ट जो है वो होने वाला है। Do not alter this point, ये पॉइंट में कुछ चेंज मत करिएगा। मॉक टेस्ट तभी दीजिएगा जिन टाइम स्लॉट्स में एडवांस का मॉक टेस्ट होगा, और कोशिश करिए कि संडे को दें। और मॉक टेस्ट के दौरान ये दूसरा पॉइंट है, no one should disturb you, no one. घर पे घंटी बज रही है, कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, कुछ भी हो रहा है, आप मॉक टेस्ट से बीच में उठ नहीं रहे हैं। Do not you know stand up in between, उसको पॉज नहीं कर रहे हैं, कम टाइम, एक्स्ट्रा टाइम, एक्स्ट्रापोलेट कर रहे हैं मार्क्स, मैंने 2 घंटे दिया तो मेरे इतने आए हैं, अगर मैं 3 घंटे देता तो इतने आएंगे, ये सब चीज़ें नहीं करिएगा, ठीक है। तो make sure that you are giving the mock test in the particular slot and you are sitting for the 6 hours, not continuous with break, है ना। जैसे वहां पे ब्रेक होती है ना, वैसे यहाँ पे एक पेपर वाला मॉक टेस्ट नहीं देना है हमें, हमें दो पेपर वाला ही मॉक टेस्ट देना, पेपर वन पेपर टू होना चाहिए, ठीक है। पेपर वन पेपर टू डेफिनेटली होना चाहिए, then only it is going to be beneficial. अगर वो पेपर वन पेपर टू नहीं होगा तो फिर आप अच्छा नहीं कर पाएंगे। तीन ही घंटे की सिटिंग बनाने के लिए हम मॉक टेस्ट नहीं दे रहे। तीसरी चीज़, बहुत मुश्किल मॉक टेस्ट नहीं देना, हमें खुद को डीमोटिवेट थोड़ी करना है। JEE Advanced लेवल का मॉक टेस्ट हो, है ना। कई मॉक टेस्ट सीरीज होती है जिनमें हमें पता होता है, ये मतलब सबको ही पता होता है कि भाई इसमें जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना वो एडवांस में कभी ना आएगा, ठीक है। ऐसा सीरीज होती है, सबको पता, मैं नाम नहीं लूंगा। तो अरे भाई वो नहीं करना है हमें question, we don't have to go for those test series, we don't have to go for that particular test, है ना। भाई उसमें ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं जो हम पेपर में कोई पूछ ही नहीं रहा है, तो वो नहीं करना। हमें वो क्वेश्चंस की टेस्ट सीरीज पकड़नी है जो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट हों, जिनमें सवाल जो आ रहे हैं वो पेपर में पूछने के कुछ चांसेस हों, या फिर उस टाइप के प्रॉब्लम आ सकते हैं। प्रिडिक्ट कोई नहीं कर सकता, मैं अंडरस्टैंड करता हूँ, लेकिन लेवल तो प्रिडिक्ट कर सकते हैं ना। ऐसा थोड़ी है कि लेवल भी नहीं पता है हमें JEE Advanced का क्या होगा, तो we can definitely predict that level. तो हमें इंश्योर करना है कि हम उस टाइप के मॉक टेस्ट दें जो हमारे अच्छे से बेसिकली हम उस पर्टिकुलर एडवांस लेवल के हों, ठीक है। एक और बात कि हमें उनका एनालिसिस जरूर करना है। जब मॉक टेस्ट हो जाए तो उसको बैठिए, उसको देखिए, सोल्यूशन देखिए उसका, देखिए कहाँ पे आपकी गलतियाँ हुई, कौन से क्वेश्चन थे जो आप और कर सकते थे जो नहीं हुए, कौन से एरियाज हैं जिन पे आप वर्क कर सकते हैं, आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपकी वीकनेसेस क्या हैं। Make a note of that and उसको ध्यान में रखें जब आप एक्चुअल मॉक टेस्ट दें। और साथ ही साथ एक पेपर अटेम्प्ट स्ट्रेटजी जो है ना वो बना लीजिए अपने हिसाब से, जो भी आप जिस भी सेक्शन को पहले करना चाहते हैं, बाद में करना चाहते हैं, लास्ट में करना चाहते हैं, सेकंड राउंड में कौन से करेंगे, कैसे पेपर अटेम्प्ट करेंगे, उसको फाइन ट्यून कर लीजिए। और अगर आपसे ना बन रही हो तो मुझे बता दीजिए, मैं आपके लिए एक बना दूंगा, ठीक है, नीचे कमेंट कर दीजिएगा। बट अपने हिसाब से एक बना के देखिए, उसको फाइन ट्यून करके देखिए, स्कोर डेफिनेटली इंप्रूव होना आपको दिखाई देगा। और मदद करने के लिए मैं भी आपके साथ पेपर अटेम्प्ट स्ट्रेटजी आने वाले दिनों में शेयर कर दूंगा, बट पहले आप बनाइए, आप आइट्रेशंस करिए, देखिए आपके लिए बेस्ट क्या है, एंड अपने मॉक टेस्ट को बहुत सीरियसली दीजिए। बस यही मैं इस छोटे से वीडियो में आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। I wish you all the very best. इसके अलावा ये भी सवाल आ जाता है कि भाई मॉक टेस्ट कहाँ पे दे, है ना, अच्छी क्वालिटी के मॉक टेस्ट भी तो चाहिए। तो अनअकैडमी आपके लिए लेके आया है FREE Mock Test, एकदम फ्री है, all India mock test series है। ये फिफ्थ मई से स्टार्ट हो रही है। रियल टाइम आपको रियल एग्जाम लाइक एक्सपीरियंस मिलने वाला टेस्ट जो है वो टॉप एजुकेटर्स ने बनाए हैं, और अनअकैडमी का रैंक प्रेडिक्टर भी जो है वो आपको इसमें मिलेगा। तो बेसिकली ये एक बहुत बढ़िया टेस्ट सीरीज है JEE Advanced 2024 के एस्पिरेंट्स के लिए, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई भी आपका पैसा खर्च नहीं हो रहा है और बहुत सारे एस्पिरेंट्स जो हैं वो इसको देंगे तो आपको एक अच्छा रैंक भी अपना जो है वो दिख जाएगा, है ना। तो आप ये जो मैंने मॉक टेस्ट के लिए एडवाइस दी है उसको फॉलो करिए।
और इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज़ के साथ आप टेस्ट देते रहिए तो आप अपने स्कोर को डेफिनेटली इंप्रूव कर पाएंगे, ठीक है। I wish you all the very best, take care.